Differentiation for next point. पहले तो ये देखो, मान लिया हमारे पास एफ एक्स ऐसे लिखा है, एक्स माइनस वन का cube, x minus two, x plus one, ठीक है। अगर मैं तुमसे पूछूं कि एफ एक्स के कितने रूट्स हैं, और अगर तुमने आंसर ऐसे दिया एक दो तीन, तो गलत है, क्योंकि रिपीटेड रूट भी गिने जाते हैं, ठीक है। तो इसमें वन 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 तीन बार आ रहा है ये, ठीक है। अगर मैं बोलूँ उसके रूट्स क्या हैं, रूट्स, तो वो ऐसे बता देंगे वन वन वन, क्योंकि ये वाला जीरो कब होगा x is equal to one रखने पे, ये जीरो कब होगा टू रखने पे, और ये जीरो कब होगा माइनस वन रखने पे, ठीक है। तो एफ एक्स के लिए नंबर ऑफ रूट्स क्या हो गया इसके लिए, number of roots will be एक दो तीन चार पाँच, पाँच रूट्स हैं ये, ठीक है। इन पाँच रूट्स में से हम बोलेंगे कि ये तीनों रिपीटेड है, और कितनी बार रिपीटेड है, तीन बार, ये ठीक है। इसमें से out of which one is repeated, ये ठीक है, थ्री टाइम्स। तो अगर मान लिया मेरे को एफ एक्स दे रखा है, ठीक है, और इसको मान लिया हमने ओपन कर दिया, ओपन कर दिया तो एक फाइव डिग्री का पॉलिनोमियल एक्सप्रेशन आ जाएगा। अगर मेरे को ये पता लगाना हो कि उसका वन एक रूट है, ठीक है, तो कैसे पता लगाएँगे, उसमें हमने वन रख दिया तो सेटिस्फाई हो गया, तो वन रूट हो गया। अब उसमें वन रखने से क्या हुआ कि ये तो पता लग गया वन रूट है, बट डायरेक्टली हमें ये नहीं पता लगा कि वन कितनी बार रिपीट हो रहा है या वन रिपीटेड रूट है या नहीं है। तो वो जानने का वैसे एक तरीका तो ये है कि अगर हमें पता लग गया कि वन रूट है तो उसमें से हमने क्या किया, उसको फैक्टराइज कर लिया, एक एक्स माइनस वन का फैक्टर अलग निकाल लिया, दूसरा एक फोर डिग्री का एक्सप्रेशन आएगा, उस फोर डिग्री के एक्सप्रेशन में फिर एक बार वन रखो, अगर वो फिर जीरो हो जाए तो फिर पता लग जाएगा एक और रूट बाहर आ जाएगा, एंड सो ऑन, ये ठीक है। दूसरा तरीका क्या है, तुम इसको ऐसे समझो कि मान लिया f x is equal to x minus one का क्यूब इंटू, ऐसे लिखा था ना, x minus two x plus one and so on, ऐसे करके लिखा था। तो हमने क्या किया, इसको ऐसे लिखा एक्स माइनस वन का क्यूब इंटू बचे हुए को जी एक्स बोल दिया हमने, ठीक है, इतने फैक्टर को एक मिनट के लिए जी एक्स बोल दिया, ठीक है। अगर इसमें मैंने एफ एक्स में अगर x is equal to one रखा तो एफ वन जीरो हो जाएगा, ठीक है, वेल एंड गुड। तो यहाँ से तो हमें पता लगा कि वन रूट है। फिर हमने क्या किया, इसको डिफ्रेंशिएट किया तो आ जाएगा f dash x is equal to कितना आएगा इसके डिफ्रेंशिएशन से, वो आ जाएगा थ्री एक्स माइनस वन का स्क्वायर इंटू जी एक्स, ठीक है, प्लस एक्स माइनस वन का cube into g dash x, ये आ जाएगा।
इसमें मैं अगर x माइनस वन रखा तो f डैश वन कितना आ जाएगा, वो भी जीरो, क्योंकि डिफ्रेंशिएट करने से क्या होगा कि एक टर्म में इसका एक पावर कम तो जरूर हो गया, बट x माइनस वन तो फिर भी रहा दोनों जगह पे। इसमें तो एज इट इज आप पूरे का पूरा ही आ गया, इसमें एक पावर कम हो गया तो वन रखने पे वो जीरो हो गया। अब अगर मैंने इसको f डबल डैश एक्स निकाला, मतलब क्या है इसमें बोलने में क्या है कि इस पूरे में से अगर मैं निकालना चाहूँ तो x माइनस वन का स्क्वायर बाहर निकल आएगा। ऐसी f डबल डैश एक्स को निकालोगे तो x माइनस वन बाहर निकल आएगा और यहाँ पे और कुछ आ जाएगा। तो इसमें x is equal to one रखोगे तो f डबल डैश वन भी जीरो हो जाएगा, ठीक है। फिर इसको अगर मैंने एक बार और डिफ्रेंशिएट किया, f ट्रिपल डैश एक्स निकाला, अब ये जो आएगा, ये जो एक्सप्रेशन आएगा, ठीक है, उसमें x माइनस वन का फैक्टर नहीं आ सकता, ठीक है। तो अगर इसमें x is equal to one रखोगे तो f का third derivative at one will never never be equal to zero, ठीक है, वन लिखा हुआ। तो हमें क्या पता लगा, पहला चीज तो रिपीटेड रूट किसको बोलते हैं। रिपीटेड रूट का मतलब ये है कि पावर एक से ज़्यादा हो जानी चाहिए। अगर पावर दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, सब रिपीटेड रूट है, ठीक है। तो अगर मेरे को केवल ये बताना हो कि अल्फा एक रिपीटेड रूट है या नहीं है, तो अल्फा रिपीटेड रूट है या नहीं है उसको जानने के लिए हमें क्या पता होना चाहिए कि x माइनस अल्फा का फैक्टर कम से कम दो बार आना चाहिए। तो x माइनस अल्फा का फैक्टर अगर कम से कम दो बार आ रहा है तो उसका मतलब क्या है कि यहाँ पे और यहाँ पे दोनों जीरो हो जाना चाहिए, मतलब एफ अल्फा भी जीरो होना चाहिए, एफ डैश अल्फा भी जीरो होना चाहिए। अगर मेरे को केवल ये जानना है कि रिपीटेड है या नहीं है, अगर मेरे को उसके बाद ये भी जानना है कि कितनी बार रिपीटेड है, तो फिर हमने क्या किया, f alpha, f dash alpha, f double dash alpha ये निकालते चले गए। मान लिया आखिरी वाला डैश फोर्थ डेरिवेटिव पे जाके जीरो हो रहा है, ये ठीक है, मान लिया फोर्थ डेरिवेटिव तक तो जीरो आ रहा है, फिफ्थ डेरिवेटिव पहली बार नॉन जीरो आ जाए, तो अगर फिफ्थ डेरिवेटिव पहली बार नॉन जीरो आ रहा है तो फाइव बार रिपीट कर रहा होगा। जैसे इस वाले केस में ये x माइनस वन का क्यूब था, तो इसमें जब तक हमने एफ डैश निकाला वो भी जीरो, एफ डबल डैश निकाला वो भी जीरो, थर्ड डेरिवेटिव पहली बार नॉन जीरो आएगा। तो अगर थर्ड डेरिवेटिव पहली बार नॉन जीरो आया तो उसका मतलब है कि जो रूट वन है वो तीन बार रिपीटेड है, रिपीटेड है या तीन बार रिपीट कर रहा है, ठीक है। तो अभी इसको लिख सकते हैं नोट वन। तो हमने क्या बोला, if alpha is a repeated root of the polynomial, if alpha is a repeated root of the polynomial fx, then if alpha is a repeated root of the polynomial fx, then f alpha is equals to f dash alpha is equals to 0 होना चाहिए, ये ठीक है। This is the required condition.
ठीक है, ये तो हो गया नोट वन। नोट टू, इसने तो हमें केवल ये बताया कि रिपीटेड होगा, मतलब x माइनस अल्फा का होल स्क्वायर का एक फैक्टर आ जाएगा, बट इसने हमें ये नहीं बताया कितनी बार रिपीट करेगा। ठीक है, if alpha is a repeated root of polynomial fx, ये ठीक है, which repeats r times, then f alpha is equals to f dash alpha is equals to f double dash alpha is equals to and so on. अगर r बार रिपीट कर रहा है तो f का जो r minus one th derivative होगा अल्फा पे वो भी जीरो आएगा, तो वो सारे तो जीरो आ जाएंगे। ब्रैकेट में लिखने का मतलब क्या है, डेरिवेटिव लिखा है, पावर नहीं लिखा जा रहा है। इसका मतलब क्या है, r minus one th derivative. तो अगर r का वैल्यू दस हो जाए तो ये क्या लिखा है, नाइन्थ डेरिवेटिव। और अगर r बार रिपीट कर रहा है तो जो rth डेरिवेटिव आएगा ऐसे अल्फा, वो जीरो नहीं आएगा। ठीक है, ये नेक्स्ट पॉइंट हो गया।